हेलो फ्रेंड मैं हूँ आपका दोस्त मुर्बटी और आप देख रहे हैं रूफ गार्डनर वेदुमर आज मैं जिस पोदे के बारे मैं आपको बताने लगा हूँ यह है बैंगन का पोदा जिसकी पनीरी मैंने मार्च के महीने में लगाई थी आप यह देख सकती है कि इसके आप जोटे चोटे जोटे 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 पांदा दिन के बाद जोटे जोटे पोदफ निकल आए है आप यह और देख सकते हैं वह जोटे-छोटे प्लान थे उनको मैंने शिफ्ट कर दिया है अब इनकी जोटे डबे में जल्बे होगी और ज़ल्दी बढ़े है यह एक महीने बाद का रिजल्ट है आप ये देख सकते हैं ये पोदे मैंने इसमें शिफ्ट कर दिया है जिसके बाद आप इनकी ग्रोड देखिए सही चल रहे हैं और इनकी ये हाइट और इसके पते देखें कितने बड़े बड़े हो गए है ये देखिए तकरीबन दो माँ बाद आज तीस अपरैल है इसमें देखें इनके ये पते कितने कितने बड़े हो गए है और ये इनके ओपर फ्लॉटिंग भी शुरू हो गी है आप देख सकते हैं इनके ये फ्लावर बन रहे हैं ये छोटे छोटे आपको मैं जूम करके दखाता हूँ आपने इसको ज़र से ज़रा पानी नहीं देना इसकी पानी का ख्याल करना है जब आपने इसको शिफ्टिंग करना है इसको तीन से चार दिन आपने चाहों में रखने हैं उसके बाद आपने इसको दूप में रखने हैं दो माँ के बाद इसके बाद फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी और आपने इसको पानी देते रहना है और इसमें कोई खाड डालने के ज़्रोत नहीं है यह आप जाज से जादा इसमें गोबर खाड एक दफा डाल सकते हैं उसके बगार यह आप देखेंगे के अच्छी गरोध इनकी होगी वीडियो देखने के लिए थैंक्स और आला आफीज